Welcome friends to my YouTube channel PO Guide Tips and Tricks. मैं संजय विश्वास आप सभी का स्वागत करता हूँ इस चैनल पे। आज हम इस वीडियो में देखेंगे sap DPMS यानी कि delivery and postman management system में जाके जो आर्टिकल रिसीव हम करते हैं, बैग रिसीव करते हैं, उस बैग को कैसे हम DPMS में रिसीव करें, उस बैग को कैसे ओपन करें एंड उसके जो आर्टिकल्स है उसको हम Branch Offices में एंड Postman Beat में कैसे इशू करें, वो हम इस वीडियो में डिटेल में देखेंगे। तो वीडियो को एंड तक देखिए। अगर आपको वीडियो पसंद आए, हेल्पफुल लगे तो लाइक कीजिए, कोई क्वेरी है तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए एंड ऑल्सो सब्सक्राइब कीजिए चैनल को। तो हम डीओपी मेन स्क्रीन पे आ जाएंगे। फिर यहाँ पे देखिए delivery and postman management system एक ऑप्शन आपको मिलेंगे मेल ऑपरेशन के अंडर। तो यहाँ पे इस पर हम क्लिक करेंगे तो एक्सटर्नल ब्राउज़र पे DPMS का जो मेन स्क्रीन है वो यहाँ पे ओपन हो जाएंगे। एंड इसके बाद हम देखेंगे कैसे बैग हम रिसीव करें, उसको कैसे ओपन करें एंड आर्टिकल्स को कैसे हम Branch Office में इशू करें एंड कैसे Postman Beat में भी इशू करें। तो वीडियो को एंड तक देखिए। तो देखिए DPMS यहाँ पे ओपन हो गया। यहाँ पे अकाउंटेबल मेल इंडिविजुअल ऑप्शन के अंडर यहाँ पे देखिए बैग रिसीव ऑप्शन आपको मिलेंगे। बैग रिसीव इस पे हम क्लिक करेंगे तो नया एक विंडो एक यहाँ पे ओपन हो जाएंगे। फिर यहाँ पे देखिए शेड्यूल आईडी, तो यहाँ पे हम शेड्यूल आईडी पहले हम सिलेक्ट करेंगे। जहाँ से आप बैग रिसीव कर रहे हैं उसका शेड्यूल आईडी ऑलरेडी sap में मेंटेन्ड होता है, तो उस शेड्यूल आईडी को यहाँ पे हम सिलेक्ट कर लेंगे जहाँ से हम बैग रिसीव कर रहे हैं। तो किसी भी टाइप का बैग हो, स्पीड पोस्ट, रजिस्ट्री या पार्सल, वो इस यही बैग रिसीव ऑप्शन से ही हमें रिसीव करना है। फिर यहाँ पे देखिए बैग आईडी जो ऑप्शन है, यहाँ पे हमें जो बैग आईडी है यानी कि जो बैग नंबर है वो बैग नंबर यहाँ पे हमें स्कैन करना है। आप चाहे तो यहाँ पे कीबोर्ड से एंटर भी कर सकते हैं। तो यहाँ पे हम हमारा जो बैग आईडी है, जो बैग हम रिसीव किए हैं, जो शेड्यूल आईडी हम सिलेक्ट किए हैं वहाँ से वो बैग आईडी यहाँ पे हम टाइप करके इसको रिसीव करेंगे। तो यहाँ पे हम बैग आईडी डालेंगे। फिर यहाँ पे देखिए वेट डाल के यहाँ पे एंटर ऑप्शन है, आप कीबोर्ड से भी प्रेस कर सकते हैं एंटर, नहीं तो यह सब एंटर पे भी क्लिक करके बैग को रिसीव कर सकते हैं। तो देखिए हम इस बैग को रिसीव किया तो ये स्कैन बैग ऑप्शन पे यहाँ पे आ गया है। फिर ऐसे करके जितने भी बैग हमने इस शेड्यूल आईडी से रिसीव किया है तो सारी बैग्स, वो स्पीड पोस्ट के बैग हो सकते हैं, रजिस्ट्री पोस्ट का बैग हो सकता है और पार्सल भी हो सकते हैं। तो सारे बैग, जितने बैग हम यहाँ पे रिसीव किया इसको हम यहाँ पे स्कैन करके रिसीव करेंगे पहले। तो देखिए ये स्कैन बैग ऑप्शन पे आ गया है। तो यहाँ पे स्कैन बैग ऑप्शन पे आने के बाद नीचे देखिए यहाँ पे आपको रिसीव ऑप्शन मिलेंगे। तो यहाँ पे हम रिसीव जो ऑप्शन है यहाँ पे क्लिक करेंगे तो जो ये फोर बैग्स हम यहाँ पे रिसीव किया वो रिसीव सक्सेसफुली हो जाएंगे।
तो यहाँ पे हमारा बैग रिसीव हो गया। तो चलिए बैग को कैसे ओपन करें वो भी हम देख लेते हैं। तो यहाँ पे देखिए बैग ओपन ऑप्शन आपको मिलेंगे। तो bag option, bag open option पे हम जाएंगे। फिर यहाँ पे जो बैग आईडी हम रिसीव किए हैं, जो बैग नंबर हम रिसीव किए, वही बैग्स हम यहाँ पे ओपन कर सकते हैं। तो यहाँ पे जो बैग हमने रिसीव किए हैं वो स्पीड पोस्ट हो सकता है, स्पीड पोस्ट के बैग हो सकता है, रजिस्ट्री का बैग हो सकता है या पार्सल का बैग भी हो सकता है। तो सारी बैग हम एक ही ऑप्शन से ही ऐसे ओपन होंगे। तो बैग ओपन पे जाके जो बैग्स हमने ऑलरेडी रिसीव किए हैं उसको हम यहाँ पे एंटर करेंगे। फिर देखिए यहाँ पे आर्टिकल नंबर स्कैन का ऑप्शन आ जाएंगे एंड फिर यहाँ पे एक्सपेक्टेड आर्टिकल्स यानी कि उस बैग पे जितने आर्टिकल्स है वो यहाँ पे वर्चुअल डेटा यहाँ पे शो होंगे एंड फिर जा जितने आर्टिकल्स है उसको आप आपको यहाँ पे स्कैन करना है। तो यहाँ पे हर एक आर्टिकल को यहाँ पे हमें स्कैन करना है। तो ये स्कैन्ड आर्टिकल ऑप्शन पे आ जाएंगे। तो यहाँ पे हम स्कैन करके एंटर करेंगे तो देखिए ये आर्टिकल स्कैन्ड आर्टिकल पे आ जाएंगे। देखिए एंड एक्सपेक्टेड आर्टिकल से भी ये रिमूव हो जाएंगे। तो ऐसे करके हमें हर एक आर्टिकल्स इस बैग पे जितने आर्टिकल्स है उसको हमें रिसीव करना है। यहाँ पे आर्टिकल नंबर स्कैन करके अगर आपको जो एक्सपेक्टेड आर्टिकल्स है उससे ज़्यादा या कम आर्टिकल रिसीव हुआ है तो आप यहाँ पे एरर नोट कर सकते हैं। एंड एरर कैसे नोट करते हैं उसके लिए अलग से एक वीडियो बनाया हुआ है, तो आप उस वीडियो को देख सकते हैं। देखिए फिर यहाँ पे सारी आर्टिकल स्कैन होने के बाद यहाँ पे नीचे देखिए आपको सबमिट ऑप्शन मिलेंगे। तो हम सबमिट करेंगे तो ये बैग में जो आर्टिकल्स है वो यहाँ पे बैग ओपन हो जाएंगे एंड आर्टिकल्स जो है वो भी यहाँ पे रिसीव हो जाएंगे। तो ऐसे करके हम, हमें, हमने जितने भी बैग्स यहाँ पे रिसीव किए हैं आज, उस बैग को यहाँ पे हम बैग आईडी डालेंगे। फिर यहाँ पे एंटर प्रेस करेंगे कीबोर्ड से एंड जो आर्टिकल्स बैग पे है वो आर्टिकल्स यहाँ पे हम स्कैन करके हर एक आर्टिकल्स को यहाँ पे हम रिसीव कर लेंगे। अगर आपको वीडियो पसंद आए, हेल्पफुल लगे, इन्फॉर्मेटिव लगे तो लाइक कीजिए। कोई क्वेरी है तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए एंड ऑल्सो सब्सक्राइब कीजिए चैनल को। तो देखिए यहाँ पे बैग ओपन हो गया है एंड फिर जो बैग्स पे जो आर्टिकल्स हमने रिसीव किया है उसको कैसे पोस्टमैन पे इशू किया जा सकता है एंड कैसे हम ब्रांच ऑफिस में उस आर्टिकल को इशू करेंगे वो भी हम देखेंगे। तो देखिए यहाँ पे बीओ डिलीवरी एक ऑप्शन है। यहाँ पे जो बीओज आर्टिकल, बीओ का जो आर्टिकल्स है जो बीओ में जाएंगे वो रजिस्ट्री हो सकता है, पार्सल हो सकता है या स्पीड पोस्ट आर्टिकल भी हो सकता है। वो कैसे बीओ में रिसीव करें वो भी हम देखेंगे। तो ईएमओ कैसे रिसीव करते हैं वो देखते हैं। तो EMO view update individual EMO option पे हम जाएंगे एंड यहाँ पे डेट डाल के यहाँ पे फेच करेंगे। तो अगर कोई ईएमओ यहाँ पे रिसीव हुआ है वो यहाँ पे शो होंगे एंड यहाँ से हम प्रिंट कर सकते हैं। तो देखिए आज यहाँ पे कोई ईएमओज नहीं है तो हम इसको नहीं दिखा सकते कैसे इसको प्रिंट करते, तो हम दूसरी कोई वीडियो में वो दिखाएंगे।
तो चलिए हम अब देखते हैं इस वीडियो में कैसे हम जो आर्टिकल्स हमने रिसीव किए हैं स्पीड पोस्ट पार्सल या रजिस्ट्री पोस्ट, उसको कैसे हम ब्रांच ऑफिस में इशू कर सकते हैं। तो देखिए बी ओ डिलीवरी जो ऑप्शन यहाँ पे अवेलेबल है उसके अंदर यहाँ पे issue articles to B O R R I C T, B O R I C T option आपको मिलेंगे। फिर यहाँ पे जाके हम ब्रांच ऑफिस आईडी सिलेक्ट करेंगे एंड फिर यहाँ पे जो बीपीएम है, जो बी ओ एम्प्लॉय आईडी है, यहाँ पे हम उसको सिलेक्ट कर लेंगे। अगर यहाँ पे कोई बी ओ I D आपको अवेलेबल नहीं है तो वो पोस्ट वैकेंट है एंड इसके लिए vacant post creation, outsource creation करना पड़ता है, वो डिविजनल ऑफिस से होता है। तो देखिए फिर यहाँ पे हम शेड्यूल आईडी सिलेक्ट करेंगे एंड यहाँ पे बैग बी ओ बैग आईडी, एक यूनिक बैग आईडी यहाँ पे हमें डालना है जो कि एल बी डब्ल्यू से स्टार्ट होंगे, एल बी से स्टार्ट होंगे, तो वो बी ओ बैग आईडी हम डालेंगे एंड इस बैग के अंडर जो आर्टिकल्स हम इशू करेंगे इस बैग के अंडर जाएंगे एंड जब हम बी ओ स्लिप जनरेट करेंगे वहाँ पे भी ये बैग नंबर आपको देना है एंड इस बैग नंबर से ब्रांच ऑफिस में जो काम कर रहा है जो एम्प्लॉय, वो उसके आर आई सी टी डिवाइस में इस बैग नंबर से ही इस आर्टिकल्स को, इस बैग को रिसीव करेंगे। तो यहाँ पे हम बी ओ बैग आईडी डालेंगे एंड फिर यहाँ पे आर्टिकल नंबर, जो आर्टिकल बी ओ में भेजना है वो आर्टिकल नंबर यहाँ पे हम टाइप करेंगे या स्कैन करेंगे एंड एंटर करेंगे। तो जितने भी आर्टिकल्स है वो सारी आर्टिकल्स यहाँ पे हम यहाँ से एंटर करेंगे। फिर यहाँ पे सेव बटन आपको अवेलेबल है, सेव कर देंगे एंड इसको हम येस कर देंगे तो ये जो आर्टिकल्स है ये बी ओ में असाइन हो गया है, बी ओ में इशू हो गया। नीचे आपको प्रिंट ऑप्शन भी मिल जाएंगे, प्रिंट मैनिफेस्ट ऑप्शन, वो हम देख लेंगे कैसे पोस्टमैन पे जब हम इशू करेंगे वो हम देख लेंगे। तो यहाँ से हम बी ओ आर्टिकल को, जो बी ओ आर्टिकल है उसको हम यहाँ पे इशू कर देंगे। फिर चलिए हम देखते हैं कैसे पोस्टमैन पे, Postman Beat में हम जो आर्टिकल्स है उसको कैसे हम इशू करें। तो यहाँ पे देखिए इशू टू पोस्टमैन यहाँ पे ऑप्शन अवेलेबल है, issue to postman accountable mails individual पे। तो यहाँ पे हम क्लिक करेंगे तो यहाँ पे देखिए ऑप्शन आ जाएंगे इशू टू पोस्टमैन। यहाँ पे हम हमारा बैच आईडी सिलेक्ट करेंगे, फिर बीट, जिस बीट पे आपको देना है आर्टिकल को उस बीट आपको सिलेक्ट करना है एंड फिर यहाँ पे देखिए गेट स्कैन डेटा है। अगर आप पहले कुछ एंट्री कर रहा है, करके रखा है, वो गेट, गेट स्कैन डेटा करेंगे तो वो यहाँ पे आ जाएंगे। फिर यहाँ पे जो आर्टिकल हम बीट में इशू करेंगे वो सारी आर्टिकल्स यहाँ पे हम स्कैन करेंगे एंड एंटर करेंगे तो ये बीट में इशू हो जाएंगे। तो अगर कोई स्पीड पोस्ट का आर्टिकल है या रजिस्ट्री पोस्ट का या पार्सल पोस्ट का, सारी आर्टिकल्स आपको एक ही ऑप्शन, इस ऑप्शन से ही यहाँ पे आपको एंट्री करना है। तो यहाँ पे हम जितने आर्टिकल्स इस बीट में है वो हम यहाँ पे एंट्री कर लेंगे। फिर इसको सेव करके कैसे डिलीवरी स्लिप हम प्रिंट कर सकते हैं वो भी हम देखेंगे एंड कैसे बी ओ आर्टिकल्स या पोस्टमैन आर्टिकल्स का रिटर्न हम कैसे कर सकते हैं, मिससेंट आर्टिकल्स हम कैसे दिखा सकते हैं एंड कैसे उस आर्टिकल्स को डिस्पैच करना है वो सारी हम एंड बी टी ओ डी कैसे करना है वो हम नेक्स्ट कोई वीडियो में देखेंगे। तो देखिए इसको हम सेव कर देंगे। फिर यहाँ पे प्रिंट डिलीवरी मैनिफेस्ट ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो इसका जो डिलीवरी स्लिप है वो यहाँ पे डाउनलोड हो जाएंगे एंड इसको हम ओपन करके प्रिंट करके पोस्टमैन को दे देंगे इसको डिलीवरी स्लिप के लिए। तो देखिए इसको ओपन कर लेंगे तो ये डिलीवरी स्लिप यहाँ पे आ जाएंगे एंड इसको हम प्रिंट करके प्रिंट भी कर सकते हैं। यहाँ पे प्रिंट ऑप्शन अवेलेबल है तो इसको हम प्रिंट भी कर सकते हैं इस डिलीवरी स्लिप को। तो ऐसे करके आप DPMS में बैग रिसीव करके उसको ओपन करके cash branch office and postman को इजीली आर्टिकल्स इशू कर सकते हैं। Thank you friends for watching. अगर आपको वीडियो पसंद आए, हेल्पफुल लगे तो लाइक कीजिए, कोई क्वेरी है तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए एंड ऑल्सो सब्सक्राइब कीजिए चैनल को।